नमस्कार। आज शनिवार 16 मार्च 2019। तो आइए देखते हैं आज के सारे राशियों के ज्ञान संदेश। पहली राशि है मेष राशि यानी एरिस, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है get into the shoes of others, यानी कि औरों की परिस्थिति को समझो और उसके बाद में अपना उनके प्रति का निर्णय ले लो। अगली राशि है टॉरस यानी वृषभ राशि, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है रिवर्स ऑफ ट्रस्ट हार्मनी, यानी कि संतुलन पर भरोसा रखो, इसका विपरीत, यानी इस उम्मीद में मत रखो रहो कि अपने आप संतुलन निर्माण हो जाएगा। आपको संतुलन पैदा करने के लिए कुछ करना पड़ेगा। अगली राशि है जेमिनी यानी मिथुन राशि, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है थैंक योर डेस्टिनी, अपने भाग्य का शुक्रिया अदा करो। भाग्य में तुम्हारे जो आया है उसके लिए भाग्य का शुक्रिया अदा करो। अगली राशि है कैंसर यानी कर्क राशि, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है टॉक स्वीटली, इसका विपरीत, यानी कि आज जुबान से मिठास थोड़ी बाजू में रख के भी बात कर सकते हो अगर जरूरत पड़े तो। हर बार मीठी बातें ही करनी चाहिए, यह जरूरी नहीं है। अगली राशि है सिंह राशि यानी लियो, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है ट्रस्ट गॉड, ईश्वर पर भरोसा रखो। यदि आपको लग रहा है कि जो कुछ अच्छा नहीं हो रहा है तो चिंता मत करो, ईश्वर पर भरोसा रखो। अगली राशि है कन्या राशि यानी वर्गो, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है reverse of work on your attitude. Work on your attitude यानी कि अपनी धारणा पर काम करो, लेकिन जब यह कार्ड विपरीत आता है तो इसका अर्थ है कि तुम जो धारणा रखते हो, तुम जिस तरीके से विचार करते हो, तुम जिस तरीके से व्यक्त होते हो, मतलब जैसे तुम हो, जैसे तुम्हारी सोच है, वो एकदम बराबर है, कुछ भी बदलने की जरूरत नहीं है। अगली राशि है लिब्रा यानी तुला राशि, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है reverse of trust your children, अपने बच्चों पर भरोसा रखो, इसका विपरीत, यानी कि आज बच्चों पर अंधा भरोसा मत रखो, गड़बड़ हो सकती है। अगली राशि है स्कॉर्पियो यानी वृश्चिक राशि, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है नेवर एंगर, कभी भी गुस्सा मत करो, इसका विपरीत, यानी कि वृश्चिक राशि वालों को शायद आज गुस्सा करने की जरूरत पड़ सकती है। अगली राशि है धन राशि यानी सजिटेरियस, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है बी पेशेंट, यानी शांति रखो, घाई मत करो, किसी भी चीज में घाई मत करो, शांति रखो, जो रिजल्ट तुम्हें चाहिए वो अपने आप आ जाएगा।
केप्रिकॉन यानी मकर राशि, इसके लिए का आज का ज्ञान संदेश है लव your work. अपने काम को प्यार करो। अपने काम के प्रति जब प्यार रखोगे तो ही तुम्हारा काम बहुत अच्छा हो जाएगा। इसलिए जो तुम्हारा काम है उस पे उसे प्यार करो। अगली राशि है अक्वेरियस यानी कुंभ राशि, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है डोंट हेट. इसका विपरीत डोंट हेट यानी किसी का भी तिरस्कार मत करना। लेकिन जब ये कार्ड विपरीत आता है तब इसका मतलब है कि हो सकता है कुछ लोग तिरस्करणीय हो और उनका तिरस्कार करना जरूरी पड़ सकता है। अगली राशि है पाइसिस यानी मीन राशि, जिसके लिए का ज्ञान संदेश है लव ब्यूटी, सुंदरता को प्यार करो और हर चीज के अंदर की सुंदरता ढूंढो। तो ये थे सारे राशियों के ज्ञान संदेश। इनके अनुसार आज का दिन बिताओ और खुश रहो। धन्यवाद।